Hi guys all help and trick channel पे आप सभी लोगों का स्वागत है। आज के वीडियो में आप लोगों को मैं जो लोन एप्लीकेशंस का review दूंगा, इस एप्लीकेशंस का नेम है क्रेडिट लोन। तो चलिए इस वीडियो के थ्रू देख लेते हैं इस एप्लीकेशंस का लोन प्रोसेस और जान लेते हैं कि इस एप्लीकेशंस की तरफ से कितना तक की लोन प्रोवाइड किया जाता है और क्रेडिट लोन एप्लीकेशन सच में लोन प्रोवाइड करता है कि नहीं या लोन के नाम लोगों के साथ फ्रॉड करता है। तो गाइस ज़रूर वीडियो को आप लोग इन तक देखिएगा और गाइस अगर कोई चैनल पे नहीं विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन पर प्रेस कीजिए ताकि जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूँ सबसे पहले आप लोगों को नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो गाइस चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो गाइस क्रेडिट लोन एप्लीकेशंस को ओपन करने के टाइम पहला इंटरफेस आएगा साइनअप का। साइनअप करने के बाद इस स्टेप का इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ पे आप लोगों को लोन अमाउंट सिलेक्ट करना होगा। लोन अमाउंट सिलेक्ट करने के बाद इस स्टेप का इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ पे आप लोगों को फिल करना होगा पर्सनल डिटेल्स, केवाईसी डॉक्यूमेंट्स और लास्ट में बैंक डिटेल्स। तो सारी डिटेल्स फिल करने के बाद नीचे गेट लोन का ऑप्शन है। गेट लोन पे क्लिक करने के बाद इस स्टेप का इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ पे आप लोगों को लोन अमाउंट और टेन्योर डेज सिलेक्ट करना होगा। तो सपोज आप लोगों ने इस एप्लीकेशन की तरफ से one lakh loan three hundred sixty five days के लिए सिलेक्ट किए, ठीक है। और नीचे आप लोगों को एक सिक्योरिटी डिपॉजिट दिखने को मिल जाएगा फोर हंड्रेड फोर्टी नाइन रुपीज़। तो गाइस यहाँ पे ये कहा जाता है कि अगर कोई क्रेडिट लोन एप्लीकेशंस की तरफ से one lakh loan three hundred sixty five days के लिए लेना चाहते हैं तो पहले एक सिक्योरिटी डिपॉजिट पे करना होगा फोर हंड्रेड फोर्टी नाइन रुपीज़। तो गाइस अगर आप लोग क्रेडिट लोन एप्लीकेशंस की तरफ से वन लाख लोन पाने के लिए पहले four hundred forty nine rupees security deposit pay कर देते हैं तो आगे जाके क्रेडिट लोन एप्लीकेशंस की तरफ से आप लोगों को लोन नहीं मिलेगा। क्रेडिट लोन एप्लीकेशन एक रियल एप्लीकेशन नहीं है, ये एप्लीकेशन fake है और ये एप्लीकेशन लोगों को लोन देने के नाम पे सिर्फ लोगों से सिक्योरिटी डिपॉजिट ले लेता है और आगे जाके लोन प्रोवाइड नहीं करता है। तो गाइस क्रेडिट लोन एप्लीकेशन एक फ्रॉड एप्लीकेशन है और आप लोग इस एप्लीकेशन पे लोन के लिए अप्लाई ना करें और लोन के लिए पहले सिक्योरिटी डिपॉजिट पे ना करें, नहीं तो आगे जाके आपको लोन भी नहीं मिलेगा और अपने लोन के लिए जो भी अमाउंट सिक्योरिटी डिपॉजिट पे किया है वो भी आगे जाके आपको रिफंड नहीं मिलेगा। तो गाइस चलिए अभी क्रेडिट लोन एप्लीकेशंस का review देख लेते हैं कि इस एप्लीकेशंस के बारे में प्ले स्टोर में क्या review दिया गया है। तो पहला review देख सकते हैं, worst app don't install guys please totally fake. नीचे और review पे ये कहा गया है कि fraud app fast security deposit next loan fraud credit loan app. तो गाइस क्रेडिट लोन ऐप के बारे में प्ले स्टोर में जितने सारे review दिया गया है, review देख के आप लोगों को पता चल गया होगा कि क्रेडिट लोन एप्लीकेशन एक फ्रॉड एप्लीकेशन है। और एक चीज़ गाइस, क्रेडिट लोन एप्लीकेशन हो या अलग कोई भी लोन एप्लीकेशन हो, अगर आपको बोलता है कि लोन पाने के लिए पहले आपको एक सिक्योरिटी डिपॉजिट या प्रोसेसिंग फ़ी पे करना होगा तो वो सब लोन एप्लीकेशन पे आप लोग कभी भी लोन के लिए अप्लाई ना करें, ये सब एप्लीकेशन fake होता है। तो गाइस क्रेडिट लोन एप्लीकेशन एक फ्रॉड एप्लीकेशन है और आप लोग इस एप्लीकेशन पे लोन के लिए अप्लाई ना करें और लोन के लिए पहले सिक्योरिटी डिपॉजिट पे ना करें। तो गाइस यही था आज का एक छोटा सा जानकारी। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर इस वीडियो को लाइक कीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा share कीजिए। तो आप लोगों के साथ मुलाकात हो रहा है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप लोग अपना ख्याल रखना। जय हिंद, वंदे मातरम।